हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है? दोस्तों आपके लेके आ चुके हैं एक और इम्पोर्टेंट वीडियो। इस वीडियो में बातें करने वाले हम Indian Navy की एज लिमिट के बारे में 2021 वाले बैच की। आने वाली भर्ती में दोस्तों न्यू वैकेंसी में हमारा DOB Criteria क्या रहने वाला है आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। नेवी डबल ए, एसएसआर और एमआर तीनों के बारे में बात करेंगे, तो प्लीज़ आप वीडियो पूरा देखना, हो सके तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी तरीके। मेरा नाम राम है, आप देखें Gee Study. चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाफट। दोस्तों आपके दो तीन सवाल ऐसे थे जिनके ऊपर आपका काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा था। एक तो था आपका सवाल कि सर आने वाली वैकेंसी में हमारा एज लिमिट क्या रहने वाला है, यानी कि DOB Criteria हम आवेदन कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, और ये जो 2021 वाले बैच की वैकेंसी आएंगी Indian Navy में वो कौन से बैच की आएंगी, फरवरी की आएंगी या अगस्त की आएंगी, एंड क्या हमें इस बार एज में छूट देखने को मिलेगा नहीं मिलेगा, एज लिमिट में दोस्तों क्या Indian Navy वाले हमें छूट देंगे नहीं देंगे। तो सही बातें आपसे करने वाले हैं, तो प्लीज़ आप वीडियो पूरा देखना और ध्यान से देखना। पहले बात करते हैं हम Navy SSR और AA की, इस बार एज लिमिट क्या रहेगा और ये कौन से बैच की आएंगी। दोस्तों आपको बता दें वैकेंसी वो आएंगी अगस्त 2021 वाले बैच की। जी मेरे भाइयों आपने सही सुना, अगस्त 2021 वाले बैच की दोस्तों वैकेंसी आने वाली है। तो इसमें DOB Criteria क्या रहने वाला है आपको एक बार बता दें, वो रहने वाला है 1 अगस्त 2001 से 1 अगस्त 2001 से 31 जुलाई 2004 के बीच दोस्तों इस बार DOB Criteria रहने वाला है। यदि हमें एज में छूट नहीं मिलती है, ध्यान से देखो, यदि हमें दोस्तों एज में छूट नहीं मिलती है, Navy SSR AA में इस बार DOB Criteria यह रहने वाला है। तो मेरे भाइयों आपसे भली बात ही देख लो, 1 अगस्त 2001 से 31 जुलाई 2004 के बीच यदि हमें दोस्तों Indian Navy तरफ से छूट नहीं मिलती है तो ये DOB रहने वाला है। और यदि मिली तो आपको बता दें क्या रहेगा, वो रहेगा दोस्तों ये 1 फरवरी 2001 से 31 जनवरी 2004 के बीच। जी मेरे भाइयों आपने सही सुना, इसके भी दोस्तों हमारा DOB Criteria रहने वाला है, एज लिमिट रहने वाली है यदि हमें 6 महीने का छूट मिलता है। और दोस्तों मिलना भी चाहिए, क्योंकि दोस्तों हमारे 6 महीने कोविड नाइन्टीन वजह से वेस्ट गए, उसका हर्जाना कौन भरने वाला है, तो हमें 6 महीने का छूट चाहिए, यानी कि एज में रिलैक्सेशन चाहिए, तो ये DOB रहने वाला है। आप सभी क्लियर देख लो, यदि इसके बीच आपका DOB है आप आने वाली वैकेंसी में दोस्तों आवेदन कर सकते हैं। यदि Indian Navy तरफ से 6 महीने का हमें छूट मिलता है 1 फरवरी 2001 से 31 जनवरी 2004 के बीच, यदि नहीं मिला तो हम आपको बता दें ये वाला DOB रहेगा दोस्तों। यदि Indian Navy वाले हमें एक 6 महीने का जो कोविड नाइन्टीन वजह से हमारे वेस्ट गए यदि नहीं देते हैं तो ये वाला DOB रहने वाला है। तो इसको भी आपसे मिला लो, यदि इसके बीच आपका DOB आ रहा है, यानी कि ये तो प्रॉपरली है, ये तो 100% है दोस्तों। यदि हमें छूट नहीं मिलता है तो ये तो DOB रहेगा 101%। तो इसमें देख लो, यदि इसके बीच आपका DOB है तो आप आने वाली वैकेंसी में Navy SSR AA में अप्लाई कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। तो इसके बीच आपका DOB होना चाहिए।
और रही बात दोस्तों हमारे एज में छूट की, वो हम लेकर रहेंगे। जो हमारे दोस्तों छः महीने वेस्ट गए, इसको Indian Navy को जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि इसमें हमारी गलती नहीं है। हमें एज में छूट मिलना चाहिए, चिंता ना करें, हम आपका पूरा सपोर्ट करेंगे। अब बात करते हैं हम Indian Navy एमआर की। इस बार दोस्तों DOB Criteria क्या रहने वाला है और ये जो बैच आएगा दोस्तों वो आएगा अक्टूबर 2021 का दोस्तों बैच आएगा। ये जो आने वाला बैच है अक्टूबर 2021 का बैच आएगा। अब आपको क्या दोस्तों अप्रैल वाला बैच कहाँ गया, तो मेरे भाइयों इस बार Indian Navy तरफ से कोई सी वैकेंसी नहीं आई है और ये जो वैकेंसी आती है आपके जून या जुलाई की आती है, लेकिन Indian Navy तरफ से कोई सी वैकेंसी हमें देखने को नहीं मिली है। और हम आपको बता दें अब आने वाली वैकेंसी दोस्तों आएंगी ये जो एमआर की अक्टूबर 2021 वाले बैच की आएंगी। जी मेरे भाइयों आपने सही सुना। और इसमें DOB Criteria क्या रहने वाला है आपको हम एक बार दिखा दें। 1 अक्टूबर 2001 से 30 सितंबर 2004 के बीच दोस्तों इस बार Indian Navy MR 2021 वाले बैच में DOB Criteria यह रहने वाला है। तो आपसे क्लियर देख लो, यदि हमें दोस्तों एज में छूट नहीं मिलता है तो इस बार DOB Criteria आप सभी का ये रहेगा। तो इसके बीच आपका DOB है, एज लिमिट है, तो आप सभी आने वाली वैकेंसी में एमआर की में आवेदन कर सकते हैं। यदि दोस्तों हमें Indian Navy तरफ से एज में छूट नहीं मिलता है तो आप सभी का DOB Criteria यह रहने वाला है। और यदि मिला छः महीने का छूट तो आपको बता दें वो यह रहेगा एक फरवरी 2001 से एक फरवरी 2001 से 30 मार्च 2004 के बीच। Indian Navy एमआर में दोस्तों इस बार DOB Criteria यह रहेगा। यदि छूट मिलता है छः महीने का तो आप सभी देख लो, यदि हमें एज में रिलैक्सेशन मिलता है दोस्तों आप सभी का एज लिमिट यह रहने वाला है, यदि नहीं मिलता है तो ये रहेगा। दोनों ही हमने आपको बता दिया है। और पूरी उम्मीद तो यही है कि दोस्तों 100% की हमें Indian Navy तरफ से छः महीने जो हमारे वेस्ट हुए कोविड नाइन्टीन वजह से, तो उसमें छूट मिलना चाहिए छः मंथ का। और नहीं मिलता दोस्तों हम आपका पूरा सपोर्ट करेंगे, चिंता ना करें। हल्ला बोल करना पड़े, कैंपेन चलाना पड़े ट्विटर पर हम चलाएंगे, सबका साथ दोस्तों चाहिए, बस चाहे कुछ भी हो जाए हम आपका सपोर्ट करेंगे। हमारे जो छः महीने जो वेस्ट गए इसका हर्जाना कौन भरेगा, Indian Navy को आखिरकार जवाब देना पड़ेगा। और यदि नहीं मिलते हैं दोस्तों हमें छः महीने तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनका एज ओवर हो रहा है। तो भाइयों हमें मिलकर कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। ये बात दोस्तों Indian Navy तक पहुंचानी पड़ेगी। हम आपका पूरा सपोर्ट करेंगे और आपको भी दोस्तों सपोर्ट करना, तभी कुछ बात बन सकती है। और नीचे कमेंट बॉक्स में आपको जय हिंद जरूर बोल के जाना है, इससे पता चलेगा कौन कौन भाई हमारे साथ हैं। तो प्लीज़ आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर बोल के जाना। तो हमने आपको बता दिया दोस्तों, यदि हमें छूट मिलता है तो इस बार Navy एमआर में ये वाला DOB रहने वाला है, तो आप सभी क्लियर देख लो। इसके बीच आपका DOB होना चाहिए और यदि नहीं मिलता है तो ये वाला DOB रहेगा। तो दोनों ही हमने आपको बता दिया है। और नेवी डबल ए और एसएसआर की हमने आपको बता दिया दोस्तों, इसमें DOB क्या रहने वाला है। यदि छः महीने का हमें छूट मिलता है तो ये वाला DOB रहेगा, यदि नहीं मिला तो इस बार दोस्तों DOB यह रहेगा। तो सभी जानकारी दोस्तों एज लिमिट को लेकर, DOB Criteria को लेकर 2021 वाले बैच की हमने आपको बता दिया Indian Navy में क्या रहने वाला है। आपका काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा था तो हमने इस वीडियो में क्लियर कर दिया। यदि आपका कुछ भी सवाल हो तो नीचे कमेंट कर देना। और हम Telegram पर आ गए, प्लीज़ आप सभी Telegram ज्वाइन कर लेना, उसका लिंक आपको नीचे कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा।
उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। आप सभी जैसे ही भर्ती आती है दोस्तों हम आपको सबसे पहले बताएंगे, तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। जय हिंद।